नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel Prince education point पर। साथियों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CTET का जो 21 जनवरी 2024 को उसका पेपर हुआ था। फाइनली पेपर वन और पेपर टू दोनों के आपकी ऑफिशियल आंसर की आपकी जारी हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ कि आप लोग अपने मेन पेपर के आंसर की कैसे मैच करोगे। साथ ही आपकी जो भी लैंग्वेज वन या लैंग्वेज टू आपने जैसे भी ली थी वो आप लोग अपनी आंसर की को किस तरीके से मैच करोगे वो भी मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। तो देखिए, आप सभी इस वीडियो को कंप्लीट देखिए। साथ ही आपको OMR सीट यानी कि जो आपने OMR है वो आपको डाउनलोड करने का तरीका भी बताऊंगा। तो प्लीज़ आप वीडियो को कंप्लीट देखें। वीडियो थोड़ा सा लॉन्ग हो सकता है लेकिन मैं आपको कंप्लीट डिटेल में एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, अगर आप इसी तरह के अपडेट पाना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन बटन प्रेस कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। सबसे पहले दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं पब्लिक नोटिस आप लोग देख सकते हैं CTET जनवरी 2024 की आंसर की के रिगार्डिंग आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे, ठीक है। एक बात मैं आपको पहले बता देता हूँ, देखिए आप लोगों को सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको अपना आंसर की डाउनलोड करनी है, ठीक है। और आपको दूसरे नंबर पर आपको अपनी OMR सीट डाउनलोड करनी है। OMR सीट को जो टाइम दे रखा है यहाँ पे कुछ इस समय तक ही आप कर पाओगे, यानी कि सात जन फरवरी 2024 से आपकी जो OMR सीट है वो डाउनलोड होना स्टार्ट हुई है, मतलब आज से ही अभी से ही आपके जो आंसर की आना स्टार्ट हो चुकी है, ठीक है। यानी OMR सीट आप लोग डाउनलोड कर सकते हो, लेकिन इसमें भी आपकी एक डेट रखी गई तब तक आप कर पाओगे, यानी कि 10 फरवरी 2024 रात के ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक ही आप लोग कर पाओगे। ये चीज़ भी आप लोगों को ध्यान में रख लेना है। अगर आप इस वीडियो को बाद में देखते हो तो आप लोग फिर OMR सीट डाउनलोड नहीं कर पाओगे, ये चीज़ मैं आपको पहले बता देता हूँ, ठीक है भाई। साथ ही दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप किसी भी क्वेश्चन को चैलेंज करना चाहते हैं तो आप एक क्वेश्चन को आपको hundred rupees sorry one thousand rupees आपको पेमेंट करना पड़ेगा। ये चीज़ आप लोगों को यहाँ पे देख लेनी है, ठीक है। चलिए ये तो हो गया आपका कुछ टाइमिंग के बारे में बात। अब बात करते हैं कि आपको सबसे पहले आपको अपना आंसर की भी डाउनलोड करनी है और OMR सीट भी डाउनलोड करनी है, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ, सबसे पहले आपको डाउनलोड करनी है आंसर की, ठीक है। जैसे कि आप लोगों को सबसे पहले जाना होगा हमारे टेलीग्राम चैनल पे। टेलीग्राम चैनल का नाम है PRINCE EDUCATION POINT। आप लोग सर्च करेंगे टेलीग्राम पे जाके तब भी आपको ये मिल जाएगा, या फिर आप लोगों को मैं वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दे दूंगा, वहां से जाके भी आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। सिंपली आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, पहले नंबर पे आप लोगों को यहाँ पे दिख रहा होगा CTET जनवरी इक्कीस जनवरी 2024 paper one answer key out. अगर आपका पेपर वन है तो आप लोगों को पेपर वन वाली आंसर की इसको डाउनलोड करके ओपन कर लेनी है। अगर मान लो आपका पेपर टू है तो यहाँ पे आपको पेपर टू की भी आंसर की आपको देखने को मिल जाएगी, और पेपर टू वाले पेपर टू की आंसर की इस तरीके से यहाँ पे डाउनलोड करेंगे और इसको ओपन कर लेंगे, ठीक है। ये तो कुछ तरीका होगा ये आपका है, ठीक है। यहाँ पे अपना डाउनलोड कर लिया आपने। अब बात करते हैं कि आपको OMR सीट कैसे डाउनलोड करनी है। OMR सीट डाउनलोड करने के लिए मैं वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दूंगा, वहाँ पे लिंक पे क्लिक करके OMR सीट डाउनलोड के नाम से एक लिंक मिलेगा, उस लिंक पे जैसे क्लिक करोगे आप लोग यहाँ पे आ जाओगे। यहाँ पे आने के बाद इस कॉलम में आपको अपना रोल नंबर डालना है जो कि आपके एडमिट कार्ड पे लिखा हुआ होगा। साथ ही आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपको इस कॉलम में आपको अपने डेट ऑफ बर्थ डाल लेनी है। और ये डालने के बाद सिंपली आपको करना है लॉगिन बटन पे क्लिक, ठीक है। अगर मान लो किसी भी तरह से वेबसाइट नहीं चलती है तो आप उसको बार बार रिफ्रेश करके देखेंगे तो आराम से खुल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं है, ठीक है। अगर अभी भी नहीं खुल रहा हो तो देखिए आप लोग नाइट में आप लोग चेक कर सकते हैं या मॉर्निंग में चेक कर सकते हैं, ठीक है। ज़्यादा परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है ना।
चलिए, जैसे ही आप इसको लॉगिन कर लोगे तो उसके बाद देखिए आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस दिखाई देगा जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है, पेपर वन पेपर टू आपको सबकी ओएमआर सीट आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है। यानी अगर आप पेपर वन की ओएमआर सीट डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ से कर पाएंगे आप लोग डाउनलोड, और पेपर टू की ओएमआर सीट डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप लोग यहाँ से कर पाओगे, ठीक है। तो आप लोगों को जो आपको यानी कि आपने पेपर दिया हो वो अपना ओएमआर सीट को आपको डाउनलोड कर लेना है, और जैसे ही आप लोग अपनी ओएमआर सीट को डाउनलोड कर दोगे तो कुछ इस तरीके से दिखाई देगी जो कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो, ठीक है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इन्होंने कौन सा पेपर दिया था, पेपर टू दिया था। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इन्होंने पेपर टू दिया था और इनका जो सेट था वो कौन सा था, ओ सेट था, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं कि आपको अपनी ओएमआर सीट आपने डाउनलोड कर ली और आंसर की भी आपने डाउनलोड कर ली, ठीक है। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था पेपर टू के बारे में आपको बता देता हूँ। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं CTET इक्कीस जनवरी दो आंसर की जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। ये आपका कौन सा सेट है, आपका पेपर सेकंड का एम सेट है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं एम सेट और साथ ही यहाँ पे मैथ्स और साइंस दे रखा है। तो इन्होंने मैथ्स साइंस नहीं लिया था, इन्होंने लिया था सोशल साइंस, और इनका कौन सा सेट था, ओ सेट था। तो आप लोगों को स्क्रॉल करना है ऊपर इसी तरीके से, ठीक है। अभी मैथ्स और साइंस वाले ही आएंगे, अभी मैथ्स और साइंस वालों को ऊपर स्क्रॉल करते रहना है, ठीक है। अभी कौन आ रहा है, मैथ्स साइंस वाले, ठीक है। पी तक मैथ्स साइंस वाले आ गए, अब आ गए सोशल साइंस वाले, ठीक है। अब आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं पेपर टू, यहाँ पे आप लोग इस अच्छे से पढ़ेंगे, यहाँ पे अच्छे से, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ क्या, CTET एम यानी कि एम कोड दे रखा है, और आपका पेपर टू का आप लोग देख सकते हैं सोशल साइंस, ठीक है। यहाँ पे आपको एम वाले इसको डाउनलोड करेंगे, ठीक है, इसको चेक करेंगे एम वाले, ठीक है। अगर मान लो आपका ओ वाला है तो सिंपली आपको ओ वाले पे जाना है। जैसे कि आपका कौन सा, इनका एन हो गया, ठीक है। अभी ओ नहीं आया है, हम ओ की तरफ चलते हैं। ओ कौन सा है, ओ हमारा ये आ गया, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो पेपर टू का सोशल साइंस का देख सकते हैं, ओ सेट आप सभी के सामने आ चुका है। तो इस तरीके से आपको जो है चेक करना है पहले तो, ठीक है। उसके बाद आपको अपनी ओएमआर सीट को ओपन करना है। जैसे कि आपके सामने ओएमआर सीट आ गई है, हमारा ओ ओ सेट था और हमारा पेपर टू का कौन सा सेट था, जो कि आप लोग देख सकते हैं पेपर टू का ओ सेट था हमारा, ठीक है। और यहाँ पे भी अगर हम मैच करें तो देखिए यहाँ पे भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, पेपर टू का ओ सेट, ठीक है। और आप लोग यहाँ पे देख सकते हो सोशल साइंस, ठीक है, क्लियर। चलिए अब बात करते हैं पहले क्वेश्चन से लेके देखिए आपका नब्बे नंबर क्वेश्चन नंबर तक तो आपका सेम पैटर्न था, जो कि आप लोग अच्छे से जानते होंगे, ठीक है। ठीक है भाई, क्लियर। अब बात करते हैं, देखिए आपको लैंग्वेज वगैरह तो वो बाद में बताऊंगा, अभी आपको पहले आप लोग ये देख लो, ठीक है ना। मेन आंसर की चेक करने के लिए आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं क्वेश्चन वन की जो आपका ओ सेट में जो है आपका, ठीक है, क्वेश्चन नंबर वन का जो है कौन सा आंसर दे रखा है, चौथा, यानी क्वेश्चन नंबर वन का जो है फोर्थ आंसर आपका दे रखा है। कौन सा आंसर दे रखा है आपका, चौथा आंसर दे रखा है। अब हम चलते हैं देखिए इसमें तर, इसकी तरफ, इनमें इन्होंने कौन सा किया है, देखिए अब इनका पहला ये जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो पेपर सेकंड का पहले क्वेश्चन का इन्होंने सेकंड कर दिया है, ठीक है, यानी कि सेकंड विकल्प इन्होंने किया है, तो इसका मतलब ये ऑप्शन इनका गलत हो गया, इसका कोई भी आपको नंबर नहीं मिलेगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसी तरीके से अगर हम देखते हैं यहाँ पे देख सकते हैं दूसरे क्वेश्चन का कौन सा ऑप्शन है, फोर ऑप्शन है, ठीक है। दूसरे क्वेश्चन का कौन सा ऑप्शन है आपका, फोर ऑप्शन है, ठीक है। इसी तरीके से हम इनकी तरफ देखते हैं इन्होंने कौन सा किया, इन्होंने कौन सा किया, फर्स्ट ऑप्शन किया है, तो इसका मतलब ये भी ऑप्शन इनका गलत हो गया। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है जो कि आप लोग देख सकते हैं तीसरा क्वेश्चन है और आंसर भी ऑफिशियल वेबसाइट की तरफ से तीन, तीसरा करेक्ट आया है, ठीक है। ये आपके करेक्ट आंसर है जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। तीसरा ऑप्शन ये करेक्ट आया है और अगर हम इनकी तरफ देखें तो इनका जो कौन सा आपका ठीक है, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो क्वेश्चन नंबर थर्ड का इन्होंने तीसरा ही ऑप्शन किया है, तो इसका मतलब क्या हो गया कि ये ऑप्शन इनका करेक्ट हो गया, ठीक है भाई। इस तरीके से जो एक एक करके अपना मैच कर लेना है। और भी मैं आपको दिखा देता हूँ, अगर मान लो अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, ठीक है।
और क्या करना है आपको, देखिए चौथे का कौन सा ऑप्शन आ, ए ऑप्शन है, ठीक है। चौथे का कौन सा ऑप्शन है, फर्स्ट ऑप्शन है। अगर हम चलते हैं चौथे के ए ऑप्शन की तरफ, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर चार में इन्होंने कौन सा किया है, फर्स्ट किया है, तो इसका मतलब ये ऑप्शन इनका करेक्ट हो गया। इसके लिए आप लोग चाहें तो देखिए मोबाइल को जैसे मैं स्वैप कर करके आपको कर रहा हूँ ऐसे कर सकते हैं आप लोग, या फिर आप लोग दो मोबाइल फोन में अपना ओपन कर लेंगे तब भी आप इसको चेक कर सकते हैं। ये तरीका है को चेक करने का, यूज कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। एक एक करके इसी तरीके से आपको चेक कर लेना, या फिर अपनी रफ नोटबुक के आप लोग ए बी सी डी इस तरीके से नंबर लिख लो एक से लेकर नब्बे तक। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे चेक कर लेना, अगर आपके सही होते हैं तो राइट पे टिक करेंगे, नहीं तो आप लोग उस तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। एक ये भी तरीका है चेक करने का, क्लियर। इस तरीके से आप लोग कर सकते हो, एक एक करके मैंने अभी आपको बता दिया, ठीक है ना भाई। अब क्या करना है, इसी तरीके से देखिए आपके चाहे आपका देखिए आपका सोशल साइंस में और देखिए मैथ साइंस वाला हो तो सेम था, ठीक है। एक से लेकर नब्बे तक आपके चाहे मैथ्स मैथ साइंस वाले हों या फिर आपका देखिए सोशल साइंस वाले हों, ठीक है, दोनों का सेम है पैटर्न जो कि आप लोग अच्छे से जानते होंगे। अगर मैं अगर मैं बात करूँ इसी तरीके से आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं नब्बे तक तो आपका दोनों का सेम है, यानी कि नवासी का यहाँ पे तीसरा ऑप्शन सही है। अगर हम इनकी तरफ देखें तो नवासी क्वेश्चन नंबर नवासी पे जाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नवासी में देखते हैं कौन सा ऑप्शन ठीक है। इन्होंने कौन सा किया है, फोर्थ ऑप्शन किया है। कौन सा किया है इन्होंने, फोर्थ ऑप्शन किया है, तो इनका ऑप्शन एकदम गलत हो गया, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नब्बे की तरफ इन्होंने कौन सा किया, नब्बे में फर्स्ट ऑप्शन किया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नब्बे नब्बे में कौन सा किया है उन्होंने, फर्स्ट ऑप्शन किया। अगर हम इसकी तरफ देखें तो इन्होंने कौन सा किया नब्बे में, ठीक है, जो कि आप लोग देख सकते हैं कौन सा ऑप्शन किया, फर्स्ट ऑप्शन। इसका मतलब ये ऑप्शन इनका करेक्ट हो गया। तो इसी तरीके से आप लोगों को एक से लेकर नब्बे तक तो इस तरीके से मैच कर लेना है, ठीक है भाई, पेपर टू के बारे में, ठीक है भाई, क्लियर। आगे बात करते हैं, आप देखिएगा लैंग्वेज के बारे में बात कर लेते हैं। लैंग्वेज आपकी क्या क्या थी उसके बारे में थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं, ठीक है। ये आपका देखिए सेट आपको देखने को मिल जाएंगे। पहले आपको क्या करना है कि सेट देखना है, ठीक है। उसके बाद आपको देखना है कि सोशल साइंस है या आपके पास मैथ्स साइंस है, ठीक है। मैथ साइंस वाले भी ऐसे करेंगे, ऊपर मैथ साइंस वालों को दे रखा है, पहले मैथ साइंस वाले भी इसी तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। अब हम करते हैं ऊपर स्क्रॉल, ठीक है। अब आती है आपकी नीचे लैंग्वेज। लैंग्वेज में आपको बात करते हैं लैंग्वेज आपको कैसे मैच करनी है, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, देखिए हमारा कौन सा सेट था, हमने पहले बताया था हमका हमारा ओ सेट था, ठीक है, क्लियर। हमारा कौन सा था, ओ सेट था। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पे देख सकते हो इंग्लिश लैंग्वेज। लैंग्वेज के बारे में बात करें, अगर आपने देखिएगा, ठीक है, लैंग्वेज वन कितने से स्टार्ट थी, 91 से स्टार्ट थी। कितने से, 91 से लेके कितने तक थी, 120 तक थी, ठीक है। कितने वन से, वन नाइन्टी से लेके आपका 91 से लेके 120 तक थी। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, अगर आपने लैंग्वेज वन में अगर आपने इंग्लिश लिया हो तो आप देखिए एम सेट आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, एम सेट वाले इसको चेक करेंगे, ठीक है। इसी तरीके से मान लो हमारा ओ सेट था, ठीक है, जैसे कि हमारा मान लो कौन सा एन आ गया, ओ, अब के बाद अब देखते हैं कौन सा आएगा, ओ आएगा, ओ आ गया। अगर हमने ओ लिया है और उसमें अपना पेपर वन में आपने एक लैंग्वेज वन में आपने इंग्लिश लिया है, ठीक है, लैंग्वेज वन में आपने क्या लिया है, इंग्लिश लिया हो, ठीक है, इक्यानवे से लेकर 120 क्वेश्चन तक आपने इंग्लिश की हो सिलेक्ट करने में, तो आप लोगों को इसको चेक करना है। अगर आपने ये नहीं ली है तो आपको सिंपली ऊपर स्क्रॉल करना है इस तरीके से, आपने जो लैंग्वेज वन ली है उसी को चेक करें, ठीक है। जैसे कि हमने इसमें आपको नहीं ली है लैंग्वेज वन में, ठीक है, हम देख सकते हैं अब हिंदी आ चुकी है, एम सेट वाले देखिए पेपर टू की हिंदी आ चुकी है, जो कि आप लोग देख सकते हैं लैंग्वेज वन की जो है, ठीक है, लैंग्वेज वन आप सभी के सामने देख सकते हैं आप लोग, ठीक है, क्लियर। आगे बात करते हैं और ऊपर स्क्रॉल करते हैं, देखिए ऊपर स्क्रॉल और देखते हैं क्या क्या है। लैंग्वेज टू आ गई अभी, ठीक है, एक मिनट एक मिनट, और देख सकते हैं लैंग्वेज असमी आगे। देखिए आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, यानी कि क्या था आप, ठीक है। अब आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, अब हमारे सामने आ चुकी है लैंग्वेज टू में। मान लो हमने लैंग्वेज वन में हमने क्या लिया था, हिंदी लिया था, ठीक है, जो कि आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ओ सेट था हमारा, और हमने लैंग्वेज वन में क्या लिया था, हिंदी लिया था मान लो, ठीक है। लैंग्वेज वन में अगर आपने हिंदी लिया है तो सिंपली आपको क्या करना है, नाइन्टी वन से लेके आप तो देख देख सकते हैं आप लोग नाइन्टी वन से लेके आपको चेक करना है हिंदी, ठीक है। नाइन्टी वन से चेक करना है हिंदी, कहाँ तक आपको वन ट्वेंटी तक चेक करना है, ठीक है। वन ट्वेंटी देखते हैं कहाँ तक लास्ट होता है, ठीक है। वन ट्वेंटी तक आपको हिंदी चेक करना है, ठीक है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं वन ट्वेंटी यहाँ पे आ गया, ठीक है। वन ट्वेंटी तक अगर आपने लैंग्वेज वन में हिंदी लिया है तो आप लोग 120 तक इसको हिंदी ले सकते हो, ठीक है। यहाँ से लेके और यहाँ तक आपको जो है चेक करना है, ठीक है। अब जैसे कि मैं आपको 91 में चलता हूँ, मैंने हिंदी लिया था मान लो, ठीक है। अब हम चलते हैं 90 नंबर 91 क्वेश्चन पे, ठीक है। 91 क्वेश्चन आप सभी के सामने ये देख पा रहे होंगे आप लोग, ठीक है। 91 OMR सीट का आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे कौन सा ऑप्शन इन्होंने किया, फोर्थ ऑप्शन किया है। चलिए एक इसका देखते हैं, इसका कौन सा आंसर है, ठीक है। और इन्होंने देखिए 91 का देखिए कौन सा आंसर आपको दिख रहा है, यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन दिख रहा है, तो इसका मतलब ये पहला ही क्वेश्चन इनका गलत हो गया। चलिए आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आ, अगला क्वेश्चन देखिए इन्होंने एक सौ यहाँ पे देख सकते हैं बानवे में कौन सा कौन सा किया, चौथा किया है, बानवे में चौथा। आगे देखते हैं इन्होंने कौन सा किया है यहाँ पे, और बानवे में यहाँ पे आपको कौन सा ऑप्शन करेक्ट दिख रहा है, यानी कि चौथा। इसका मतलब क्या होगा, ये ऑप्शन इनका करेक्ट हो गया, ठीक है। आगे देखते हैं और, ठीक है, इसी तरीके से आप लोगों को देख लेना है। 93 की तरफ देखते हैं तो 93 का इन्होंने फर्स्ट ऑप्शन इन्होंने किया है, और यहाँ पे आपका ऑफिशियल वेबसाइट की तरफ से 93 का कौन सा ऑप्शन है आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, फर्स्ट ऑप्शन है, मतलब ये भी ऑप्शन इनका करेक्ट हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से आपको जो है मैच करना है, ठीक है, क्लियर। आगे बात करते हैं इसी तरीके से मैं आपकी 190 की तरफ जाता हूँ, 119 की तरफ। 119 में देख सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट की तरफ से क्या आंसर है आपका, फर्स्ट आंसर है, ठीक है, यानी 119 का फर्स्ट आंसर है, ठीक है। 119 का फर्स्ट आंसर देखते हैं आप, 119 पे जाते हैं और उसके बाद देखते हैं फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है। लेकिन इन्होंने कौन सा किया भाई, चौथा किया है, ठीक है, चौथा किया है तो इसका मतलब ये इनका गलत हो गया, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं आपके 120 की तरफ। 120 में आपका क्या कहता है, 120 का कौन सा ऑप्शन आपको दिखा रहा है यहाँ पे, तीसरा ऑप्शन दिखा रहा है, कौन सा ऑप्शन दिखा रहा है यहाँ पे, थर्ड ऑप्शन दिखा रहा है, ठीक है। अब चलते हैं आगे, देखिए एक सौ, एक सौ बीस में आप लोग देख सकते हैं कौन सा इन्होंने सेकंड ऑप्शन किया है, तो इसका मतलब ये भी उसका गलत हो गया, ठीक है। तो ये आपको चेक करने का ये तरीका था लैंग्वेज वन को, ठीक है। अब बात करते हैं अगर आपने लैंग्वेज टू ली है, ठीक है, अगर आपने लैंग्वेज टू में हिंदी ली है, ठीक है, अगर आपने लैंग्वेज टू में हिंदी ली हो तो सिंपली आपको क्या करना है कि 120 से चेक करना है। कहाँ से चेक करना है आपको, 121 से लेके 121 से लेके 150 तक आपको जो है चेक करना है, ठीक है। अब सेट आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, सेट अगर मान लो देखिए आपका ओ है तो आप लोग ओ चेक करें, अगर आपका एम है तो एम चेक करें, एन है तो एच चेक, एन चेक करें। इस तरीके से देखिए आपका जो भी सेट हो, पहले तो आप लोग सेट चेक कर लो। मान लो मैंने अभी एग्जांपल के लिए आपको वो सेट के बारे में बताया, तो ठीक है। अब आपको क्या करना है कि लैंग्वेज टू में अगर आपने हिंदी ली हो तो आप लोगों को 121 से चेक करना है, ठीक है। कहाँ से चेक करना है, 121 से, ठीक है, 121 से चेक करना है। लेकिन अगर मैं बात करूं इस तरीके से आप लोग कर लोगे, अब हिंदी का मैंने आपको बता दिया, लेकिन इन्होंने हिंदी नहीं ली थी, लैंग्वेज टू में इन्होंने संस्कृत ली थी, ठीक है। तो हम संस्कृत की तरफ चलते हैं। संस्कृत बहुत ज़्यादा नीचे आपको देखने को मिलेगी, चलिए हम नीचे कर लेते हैं। संस्कृत कहाँ देखने को मिलती है, एस टी, एस अभी पहले ही रह गया, ठीक है। एस की तरफ चलते हैं, एस कहाँ आता है, एस आ गया तमिल, टी अभी, ठीक है। अब देखते हैं एस कहाँ पे आता है, एक सौ बीस इक्कीस में, एक मिनट एक मिनट, एस यहाँ पे आ गया, ठीक है। ओ अभी पी सेट है हमारा, ओ सेट देखते हैं, ओ सेट कहाँ पर है, ठीक है, एक मिनट, एम तमिल आ गया, एक मिनट, पी देखिए ओ सेट हमारा आ चुका है आप सभी के सामने, देख सकते हैं आप लोग, ठीक है। ओ सेट का आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, लैंग्वेज सेकंड हमने जो ली थी वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। ओ सेट में आप लोग देख सकते हैं संस्कृत आपको दिखाई दे रही होगी पेपर टू में। अब हमको ये कहाँ से चेक करनी है, हमें चेक करनी है 121 से। कहाँ से चेक करनी है, 121 से लेके 150 के बीच में, ठीक है। कहाँ तक, 150 तक आपको लैंग्वेज टू में अगर आपने संस्कृत ली है तो आप लोग इस तरीके से चेक करोगे, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पे हमने देखिए कहाँ ली थी, हमने संस्कृत ली थी, ठीक है। अब चलते हैं हम एक की तरफ, ठीक है। एक का आप लोग यहाँ पे जैसे कि चेक कर सकते हैं, एक सौ इक्कीस में आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इन्होंने चौथे यानी कि एक सौ इक्कीस का जिन्होंने चौथा ऑप्शन किया है। अब देखते हैं इन 121 में कौन सा ऑप्शन आपको दिख रहा है, ठीक ठीक है। 121 में कौन सा आंसर दिख रहा है, तीसरा ऑप्शन दिख रहा है, इसका मतलब ये ऑप्शन इनका गलत हो गया, ठीक है। इसी तरीके से अगर हम आगे देखें तो इन्होंने देखिए 122 में दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट किया है। अगर हम देखते हैं 122 में कौन सा ऑप्शन आपको इन्होंने ऑफिशियल वेबसाइट की तरफ से करेक्ट है, ठीक है, और 122 की तरफ से तीसरा ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है। 122 की तरफ से कौन सा ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन करेक्ट है, और इन्होंने कौन सा किया था, दूसरा, तो मतलब ये भी ऑप्शन इनका गलत हो गया। इसी तरीके से 123 की तरफ जाते हैं तो 123 में इन्होंने कौन सा ऑप्शन किया है, फर्स्ट ऑप्शन किया है, ठीक है। अगर हम देखते हैं फर्स्ट ऑप्शन की तरफ तो 123 में देखते हैं फर्स्ट ऑप्शन, ठीक है, 123, 123 का चौथा, यानी ये भी गलत है। तो इस तरीके से आपको चेक करना है। इसी तरीके से मैं 149 की तरफ चला जाता हूँ एक मिनट डायरेक्ट। इसी तरीके से आपको वन बाई वन करके मैच कर लेना, जैसे कि एक 149 की तरफ जाते हैं तो 149 पे चलते हैं, 149 देखिए 149 का इन्होंने कौन सा किया है, देखिए फर्स्ट किया है, और आपका ऑफिशियल वेबसाइट की तरफ से कौन सा आंसर है इनका, थर्ड, ये भी गलत हो गया, ठीक है। अब आपके देखिए 150 की तरफ, 150 में देखिए ऑफिशियल वेबसाइट की तरफ से चौथा आंसर करेक्ट है, और इन्होंने कौन सा आंसर किया आपका, थर्ड किया, तो मतलब ये भी इनका गलत। मतलब इस तरीके से जो मैच करना देखिए आपका सही है या गलत है ये तो आपको ही पता चलेगा आपने जब किया है। लेकिन अगर आपको फिर भी ये लग रहा है कि भाई मेरे से नहीं हो पाएगा, इतनी ज़्यादा परेशान होने की दिक्कत नहीं है, देखिए अगर आपको ये लग रहा है कि मैं चेक नहीं कर पाऊंगा तो बिल्कुल परेशान मत हो, ठीक है। इस तरीके से आपको चेक कर लेना, ये चीज़ मैं आपको पहले बता देता हूँ। अगर आपसे फिर भी चेक नहीं आती तो सिंपली आप लोग देखिए रिजल्ट का वेट कर लो, ठीक है। इस मंथ के लास्ट में आपको रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। ये देखिए थोड़ा सा दिक्कत वाली बात तो है, लेकिन चेक करने का जो तरीका है वो यही है, इससे और कोई बेटर तरीका इसका नहीं है, ठीक है ना। चलिए ये तो मैंने आपको पेपर टू के बारे में बता दिया। इसी तरीके से आप बात करते हैं, देखिए पेपर वन के बारे में भी आप इसी तरीके से चेक कर सकते हैं जैसे मैंने अभी आपको बताया, ठीक है। ठीक है भाई, इस तरीके से आप लोग पेपर वन का भी आप लोग डाउनलोड कर लोगे, ठीक है भाई। पेपर वन, पेपर वन वाले इस तरीके से पेपर वन को डाउनलोड कर लोगे, और जो भी आपका सेट हो, मान लो देखिए आपका देखिए आई सेट है तो आई सेट वालों के तो 90 तक तो आपके कॉमन रहने वाले हैं, ठीक है। जो भी आपका सेट हो, मान लो ओ सेट है आपका, सिंपली अगर आपको सॉरी जे सेट है तो जे सेट करो, ठीक है। मेन में तो देखिए 90 तक तो आपके सभी के सेम है, के है तो आपको के चेक करना है, ठीक है। मान लो हमारा के था तो के था आपको 90 तक तो आपको यही सेम रहेगा, ठीक है। लेकिन आपको जो चक्कर आएगा वो लैंग्वेज में आएगा, ठीक है। लैंग्वेज आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, लैंग्वेज आपने लैंग्वेज वन जो ली है, मान लो लैंग्वेज वन में आपने इंग्लिश लिया है तो आप लोगों को क्या करना है कि नाइन्टी वन से लेके आप लोगों को क्या करना है वन ट्वेंटी तक, 91 से लेके कहाँ तक, 120 तक आपको वही क्वेश्चन चेक करने, देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे दे रखे हुए हैं, ठीक है। और अगर आपने लैंग्वेज टू में इंग्लिश लिया है तो आप लोग लैंग्वेज टू में आप लोग 121 से चेक करोगे, ठीक है भाई, क्लियर। इस तरीके से आपको चेक कर लेना। लैंग्वेज का भी तरीका मैंने आपको डिटेल में बता दिया। फिर भी आपसे किसी भी तरह की कोई दिक्कत होती है तो देखिए परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है।
अभी आपका रिजल्ट आ जाएगा इस मंथ के लास्ट में, तो आप लोग डायरेक्ट रिजल्ट भी चेक कर सकते हो, ठीक है भाई। तो ये था कंप्लीट प्रोसेस, जो कि वीडियो बहुत ज़्यादा लॉन्ग हो गया, लेकिन मैंने आपको पूरा डिटेल में एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। आई होप मेरे हिसाब से आपकी समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से आपको चेक करने था, चेक करने का पूरा प्रोसेस समझ में आ गया। और आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर अपने यार दोस्तों में आप लोग कर सकते हो। और इसी तरह के अपडेट पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन बटन प्रेस कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, बाकी मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद एंड वंदे मातरम।